हेलो फ्रेंड्स, जय हिंद। स्वागत आपका आपके अपने चैनल HOME TUITION पे। दोस्तों दिल्ली पुलिस कांस्टेबल का पेपर अभी चला हुआ है, अभी 14 तारीख से शुरू ही हुआ है। लेकिन दोस्तों इसी बीच एसएससी और दिल्ली पुलिस ने मिलकर एक बहुत बड़ा प्लान किया है। जी हाँ दोस्तों, फिजिकल की डेट डिक्लेयर हो चुकी है, आपकी जो फाइनल लिस्ट है उसकी डेट है वो डिक्लेयर हो चुकी है, रिजल्ट कब आएगा ये भी डेट डिक्लेयर हो चुकी है और आपको Joining कब मिलेगी ये भी डेट डिक्लेयर हो चुकी है। और दोस्तों इन सब प्रक्रियाओं के बीच में आपके पास जो वक्त है, जो समय है, वो ना के बराबर है। जी हाँ दोस्तों, बहुत जल्दी जनवरी के दूसरे सप्ताह में आपको Joining दे दी जाएगी। हाँ बिल्कुल सही सुन रहे हैं आप दोस्तों, दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की जो भर्ती चल रही है 7547 पदों पर, इसकी Joining आपको जनवरी के मिड में मिल जाएगी। सरप्राइज हुआ? जी हाँ दोस्तों, सभी को जो लाखों बच्चे हैं जिस भर्ती प्रक्रिया में शामिल हो रहे हैं सबको सरप्राइज मिलेगा। और बहुत सारे बच्चे यहाँ पे इस वजह से डिस्क्वालीफाई हो जाएंगे फिजिकल में, क्योंकि उनके पास तैयारी का टाइम ही नहीं बचेगा। तो जो भी बच्चे आप में से जिनका पेपर हुआ है या नहीं हुआ है या होने वाला है, तो अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए कल से ही। जी हाँ दोस्तों, क्योंकि टाइम बहुत ज्यादा कम मिलेगा। फिजिकल को भी साथ के साथ प्रिपेयर करेंगे तभी जाके आप फिजिकल क्वालिफाई कर पाएंगे। तो आइए पूरी न्यूज को देखते हैं, वीडियो को ध्यान से और पूरा देखिए। दोस्तों अगर आप इस चैनल पर नए हैं, चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए ताकि कोई भी लेटेस्ट न्यूज आपके साथ हम शेयर कर सकें। और किसी प्रकार की latest news update, result, PDF को पाने के लिए हमारे Telegram चैनल को ज्वाइन करें, जिसका लिंक डिस्क्रिप्शन में दिया हुआ है। आइए दोस्तों सीधा कैलेंडर की ओर चलते हैं। और दोस्तों ये कैलेंडर एसएससी ने जारी किया है, यानी दिल्ली पुलिस की साइट पर ये कैलेंडर आया है और यहां पे पूरी की पूरी डिटेल यहां पे सबमिट कर दी है। सबसे पहले आप देखें, कंप्यूटर बेस्ड एग्जाम आपका 14 नवंबर से स्टार्ट हुआ है और 3 दिसंबर तक आपका पेपर चलेगा। इसके बाद क्या होगा जी, रिजल्ट आएगा, है ना। फिजिकल के बाद क्या आएगा, रिजल्ट आएगा। रिजल्ट कब आ जाएगा दोस्तों, 10 दिसंबर को। पेपर के सात दिन आप सात दिन के बाद आपका रिजल्ट डिक्लेयर हो जाएगा। Number of candidate will be qualify for the PST, ये हमने आपको पहले बता दिया था कि 12 गुना विद्यार्थियों को बुलाया जाएगा। मैंने कट ऑफ के ऊपर एक वीडियो बनाई थी Safe Score के ऊपर, आप उसको जाके देख सकते हो। सेम डाटा यहां पे कितने बच्चे बुलाए जाएंगे दोस्तों, नब्बे हजार पांच सौ चौसठ, नब्बे हजार पांच सौ चौसठ विद्यार्थियों को फिजिकल के लिए क्वालिफाई किया जाएगा, जिसमें मेल की बात करें तो दोस्तों 60,672, वहीं फीमेल की बात करें तो 29,892 फीमेल को यहां पे क्वालिफाई किया जाएगा 7,547 पदों के लिए।
तो हर सीट के लिए दोस्तों 12 गुना विद्यार्थियों को यहां पे बुलाया जाएगा, ठीक है। अब देखिए दोस्तों, Delhi police will provide schedule of PMT SSC preparation admission, मतलब admit card for the PMT. Admit card कब आ जाएंगे दोस्तों? 11 दिसंबर को आ जाएंगे, ठीक है। और शॉर्टलिस्ट डाउनलोड यानी जो बायोमेट्रिक है, जो डिटेल्स है वो कब आ जाएगी दोस्तों? 12 बारह को आ जाएगी, अगले ही दिन, ठीक है। और फिर यहां पे जो पीएमटी के लिए एडमिट कार्ड है वो आपका 19 बारह को आ जाएगा। यानी यहां पे क्या है कि शेड्यूल, एडमिट कार्ड का जो शेड्यूल है कि किस बच्चे का एडमिट कार्ड, मतलब किस बच्चे का फिजिकल कब होगा, ये एसएससी को भेज दिया जाएगा। आपका जो एडमिट कार्ड है ये 19 दिसंबर को आएगा। अच्छा जी, फिजिकल कब होगा? फिजिकल आपका 22 दिसंबर से लेके 4 जनवरी तक चलेगा दोस्तों। 22 दिसंबर को फिजिकल, 3 दिसंबर को पेपर खत्म होगा, 22 दिसंबर को आपका फिजिकल हो जाएगा। फिजिकल में दोस्तों 10 दिन का टाइम लगेगा, 2 दिन आपको एक्स्ट्रा मिलेंगे। कोई बच्चा अगर एब्सेंट है तो उनके लिए रिजर्व डे, कोई मेडिकल में अनफिट है मान लीजिए, जिनका फिजिकल भैया कोई बीमारी है, कोई दिक्कत हो गई, फिजिकल के टाइम पे नहीं जा सकता, तो उनके लिए 2 दिन का रिजर्व डे मिलेगा। तो कुल मिला के दोस्तों 12 दिन में आपका फिजिकल हो जाएगा, जो कि 22 दिसंबर से स्टार्ट होकर 4 जनवरी तक चलेगा। अच्छा जी, फिजिकल का जो रिजल्ट है कब आ जाएगा? 5 जनवरी को आ जाएगा। 5 जनवरी को फिजिकल का रिजल्ट, फिजिकल खत्म होगा कब दोस्तों? 4 जनवरी को। 5 जनवरी को रिजल्ट आ जाएगा, ठीक है। फाइनल रिजल्ट कब आ जाएगा एसएससी की तरफ से? तो ये आपका 12 जनवरी को आ जाएगा। अच्छा जी, जो आपका जो किस जोन में आपकी Joining होनी है वो सारी चीजें जो शेड्यूल है वो आपका 15 जनवरी को आ जाएगा, ठीक है। और भैया ये है अपॉइंटमेंट लेटर जो कि 20 जनवरी को आपका आ जाएगा। जी हाँ दोस्तों, 20 जनवरी यानी अभी नवंबर की आज 20 तारीख हुई है, 20 नहीं 21 तारीख हुई है, और आपको 2 महीने के बाद, ठीक 2 महीने बाद आपको इस दिन या तो दिल्ली पुलिस की वर्दी मिल चुकी होगी या आपका सपना टूट चुका होगा। तो जो भी बच्चे दिल्ली पुलिस कांस्टेबल की तैयारी कर रहे हैं, विशेषकर वो जिनका एग्जाम अभी नहीं हुआ है या होने वाला है, और जो अपनी तैयारी में थोड़ा सा अभी ढिलाई बरत रहे हैं कि पता नहीं होगा होगा, तो उनके लिए मैं कहना चाहूंगा भैया दिन रात एक कर दीजिए, ऐसा मौका दोबारा नहीं आएगा। दिल्ली पुलिस में पद भी जाता है, ठीक है, पेपर भी इजी टू मॉडरेट आ रहा है। तीसरा यह है कि Joining भी बहुत जल्दी मिल रही है, तो अपनी तैयारी को उम्दा कर दीजिए, जितना जोर लगा सकते हो लगा लीजिए। और वो बच्चे जो जिनको लग रहा है कि मैं रिटन एग्जाम पास कर लूंगा, 90,000 में मैं आ जाऊंगा, तो भैया कल से ही अपने, आज अपने जूते वगैरह धो लीजिए और कल सुबह से अपनी रनिंग की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि 1600 मीटर 6 मिनट में आपको पार करनी होगी। 14 फुट का लॉन्ग जंप है, 4 फुट मान के चलिए, पौने चार होता है, लगभग 4 फुट मान के चलिए आपको हाई जंप करना पड़ेगा।
फीमेल के लिए भी सेम है, 800 मीटर की रनिंग है, वहां पे हाई जंप है वो 12 फुट का हो जाता है, सॉरी हाई जंप है वो साढ़े तीन फुट का हो जाता है, लॉन्ग जंप आपका 12 फुट का होता है, ठीक है। तो बहुत जल्दी आपका जो फिजिकल है वो हो रहा है। आप देखिए 22 दिसंबर से तो फिजिकल शुरू हो जाएगा, 3 दिसंबर का आप पेपर देख के आएंगे, उसके बाद रिजल्ट भी आएगा, फिर आप सोचेंगे कि मैं तैयारी करूं कि नहीं करूं, उससे अच्छा है आपके हाथ में नहीं है कट ऑफ कितनी जाएगी। कट ऑफ के ऊपर हम वीडियो लेके आएंगे बहुत जल्दी, लेकिन मैं आपसे कह रहा हूं कि अगर आपका अभी 60 के आसपास भी स्कोर है ना, 60, 62, 65, तो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि नब्बे हजार का जो डाटा है ना, पिछली बार सड़सठ हजार पास किए थे, ठीक है, इस बार नब्बे हजार पास करेंगे, यानी तेईस हजार बच्चे ज्यादा पास किए जाएंगे, तो कट ऑफ बहुत ज्यादा नहीं जाएगी। लगता है पेपर आसान आया है, लेकिन जब आंसर की आएगी तो जो बच्चे अभी ये करें कि मेरे पिचहत्तर आ जाएंगे, अस्सी आ जाएंगे, वो बच्चे आंसर की के बाद आपको पैंसठ पे मिलेंगे, साठ पे मिलेंगे दोस्तों, क्योंकि नेगेटिव मार्किंग भी है, बच्चों का एहसास होता नहीं है पेपर देते टाइम, वो बाद में पता लगता है। आप खुद एहसास कीजिए अपने आप को कि पेपर देख के निकलते तो लगता है कि अस्सी नंबर आ जाएंगे, घर पहुंचते पहुंचते जाना था यार वो सवाल भी गलत हो गया, वो सवाल भी गलत हो गया, घर पहुंचते पहुंचते हमारा अस्सी वाला स्कोर सत्तर पे आ जाता है, और जब एक्चुअल आंसर की आती है तो दोस्तों साठ पे पहुंचते हैं। तो बहुत ज्यादा हाइपर होने की आवश्यकता नहीं है, कट ऑफ बहुत ज्यादा नहीं जाएगी। मैं ये कह रहा हूं कि अगर आप ओबीसी से बिलोंग करते हैं, ईडब्ल्यूएस से बिलोंग करते हैं, एससी एसटी से बिलोंग करते हैं, तो एवरेज अगर आपका बासठ नंबर का स्कोर है, बासठ किसी भी कैटेगरी में, तो आप अपने फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। वही फीमेल की अगर मैं बात करूं, बावन नंबर अगर आपका है किसी भी कैटेगरी में, विशेषकर जनरल में, तो बावन वाले सारे फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। अगर एससी एसटी की बात करूं तो लगभग अड़तालीस पैंतालीस के आसपास ही कट ऑफ रह जाएगी दोस्तों, ठीक है। तो अभी आपके पास करने को क्या है, फिजिकल की तैयारी। कट ऑफ कितनी जाएगी, कितनी नहीं जाएगी, डाउन जाएगी, अप जाएगी, कितने बच्चे पास, मतलब कितने बच्चे यहाँ पे कंपटीशन में बैठ रहे हैं, वो आपके हाथ में नहीं है। आपके हाथ में सिर्फ इतना है, कल से अपने जुराब जूता पहनिए और चार बजे उठिए और फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए, क्योंकि अगले महीने की बाईस तारीख से एक ही महीने बचेगा, आज इक्कीस तारीख को, ठीक एक महीने बाद आपका फिजिकल हो जाएगा, और उसके ठीक एक महीने बाद आपको बीस जनवरी को आपको फिजिकल मतलब फाइनल ज्वाइनिंग लेटर मिल जाएगा, दिल्ली पुलिस की वर्दी मिल जाएगी। तो जो जिन बच्चों का पेपर हो चुका है वो भी, और जिन बच्चों का पेपर अभी तीन दिसंबर का है बाद में है, तो उनसे भी कहना चाहूंगा फिजिकल शुरू कर दीजिए। कहीं ऐसा ना हो कि रिटन एग्जाम में बहुत अच्छा आप स्कोर करो और फिजिकल में रह जाओ। बहुत सारे बच्चे रनिंग में रहेंगे, हाई जंप में रहेंगे, लॉन्ग जंप में रहेंगे, क्योंकि फिजिकल इतना आसान नहीं है दोस्तों, ठीक है। तो फिजिकल की तैयारी शुरू कर दीजिए। और बहुत बड़ी अपडेट है आपके लिए तो दोस्तों, ये मतलब एक प्रकार समझ लीजिए कि दिल्ली पुलिस ने आपको एक प्रकार से गिफ्ट दे दिया न्यू ईयर का पहले ही, नए साल का गिफ्ट पहले ही।
ठीक है, पूरा शेड्यूल दे दिया। 20 जनवरी को आपको Joining लेटर मिल जाएगा। इससे बड़ी क्या चीज हो सकती है, वो भी दिल्ली पुलिस में। पिछली भर्ती में पूरा एक साल लगा था। बहुत सारे बच्चे मेरे से पूछ रहे थे कि फिजिकल कब तक होगा, मैं उनको यही रिप्लाई दे रहा था या मार्च में रिजल्ट आएगा, जून जुलाई में फिजिकल होगा, एक साल मान के चलिए। लेकिन दोस्तों दिल्ली पुलिस ने आपको नए साल का गिफ्ट दिया है, सरप्राइज दिया है बहुत बड़ा, और बहुत बड़ी खुशखबरी भी आप इसको मान के चल सकते हैं। तो अपनी तैयारी में लग जाइए, टाइम एक महीने का है फिजिकल का। आज से ही शाम को या कल सुबह से अपनी तैयारी शुरू कर दीजिए। हम वीडियो लेके आएंगे कैसे आपको फिजिकल तैयार करना है कम टाइम में, कितनी कट ऑफ जा सकती है, सारी बातों पे हम डिस्कस करेंगे। चैनल को सब्सक्राइब कर लीजिए, बेल आइकन को प्रेस कर लीजिए। इन्फॉर्मेशन पसंद आई हो तो वीडियो को लाइक जरूर करें और कमेंट करके बताइए जिन बच्चों का पेपर हो चुका है किस शिफ्ट में कितने नंबर आपके बढ़ रहे हैं और कौन सी आपकी कैटेगरी है, आप मेल हैं या फीमेल है, कमेंट करके जरूर बताइए। वीडियो को लाइक करें। धन्यवाद। जय हिंद।